150-160 सेग्मेंट में काफी स्मूथ माने जाने वादी यामाह की FZS V3 अब आ चुकी है BS6 में तो आईए जानते हैं मार्केट रिव्यू से क्या पता चला है इस गाड़ी के बारे में और उसी संबरी के आधार पर हमेशा की तरह आज का भी ये वीडियो होने वाला है कैसा है इसका engine performance, कैसी है इसकी sitting quality, कैसी है इसकी build quality, कैसे ही इसके suspension, इसके tires तरह तरह के सवाल, तरह तरह के जवाब जानने के लिए बने रही है मेरे साथ, मैं हूँ चेतन पाटिल और आप देख रहे आस्क आटो गुरू सक्से पहले बात कर लेते हैं इसके look की, तो देखो ये हमेशा की तरह एक subjective matter होता है लेकिन personally मुझे अगर पूछा जाए तो इसका look अपनी segment में आने वाली बाकी गाडियों की मुकाबले वाकई eye catching look है काफी attractive look है, जब आप इसे रास्ते पर चलाते हो तो लोग मुढ मुढ के देखते हैं इस तरह का इसका look नजर आता है काफी बहतरीन sporty look इस गाड़ी में आपको मिल रहा है खास तोर पर college students की ये पहली पसंद है बढ़ते है main मुद्दे पे और वो है इसके build quality build quality की अगर मैं बात करूँ तो वो यहाँ पर काफी बहतरीन मिल रही है कुछ जगा ऐसी है जहाँ पर आपको cost cutting नजर आ जाती है लेकिन इतना माइने नहीं रखती है जैसे इसका rear tail lamp है वहाँ पर core quality थोड़ी से नजर आती है fuel tank पर जो plastic material है वो थोड़ा सा weak नजर आता है इसके अलावा जो भी जहाँ भी जैसे भी fix करा गया है assemble करा गया है अपने आप में बहतरीन साबित होता है क्योंकि इसके switches की quality, handle की quality जो इसमें iron material है उसकी quality जो plastic material, fabric material, tires की quality सब कुछ जो भी है जैसे भी है, जहाँ भी है, assemble करा गया है, fix करा गया है अपने आप में काफी मजबूत नजर आती है तो इस तरह से ये एक बहतरीन package Yamaha द्वारा इस बार हमें provide किया जा रहा है अब अगर handling की बात कर ली जाए, तो 137 kg की ये गारी आती है इसका initial pickup भी काफी अच्छा है, बाकी जो अपने segment में गारी आती है उसके बराबर का, in fact, उससे थोड़ा सा plus ही आप इसे मान सकते हो अब अगर आप इसे CT में चलाते हो, तो भी आपको traffic में इतना जादा जो है इसका clutch, जैसे कुछ गाडियों का होता है, hard है, तो इसका काफी smooth है यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं आने वाली फर्स्ट या सेकंड गेर पे ही यह गाड़ी आपको अच्छे से चलती है आपको जादा irritate नहीं करती है traffic में highway की अगर बात कर ली जाए, तो इसकी central gravity जो है पकड़ बना के चलती है काफी बहतरीनी यह गाड़ी चिपक के चलती है, पकड़ कर चलती है वही इस गाड़ी का turning radius भी कुछ हट शॉर्ट माना जाता है, काफी अच्छा है और इसका जो top speed है, वो 115 km पर hover तक का है और अगर आप इसे highway पर चलते हो, तो एक दम मक्खन चलती है बहुत जादा मज़ा आने वाला है आपको इसे चलाने में क्योंकि इस गाड़ी में आपको 17 इंचेस के tubeless tires मिल जाते है alloy wheels के साथ जो अपना काम बखुवी निबाते है highway पर काफी अच्छी पकड़ बना कर ये चलते है बारिश के दिनों में भी कही ना कहीं जो डर बैठा रहता है अंदर की ये skit हो सकती है, panic breaking की situation में तो वो problem खासे कम नजर आते हैं आपको इस गाड़ी में वैसे इस गाड़ी को हमने जादा नहीं चलाया तीन से चार किलोमेटर चलाया लेकिन जहां भी चलाया कुछ हद तक थोड़ा सा रास्ता गीला था उस base पे ये experience मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ कि आपको बारिश की दिनों में शायद ये गारी जादा दिक्कते ना दे आईए मुद्दे की बात करते हैं इसके engine performance की 1500cc का इसका engine आता है और ये BS6 के साथ आ चुका है और वही आपको इसमें 5-speed gearbox मिल जाते हैं और smoothness की बात कर लिजाए तो after all भाई ये Yamaha का engine है Yamaha का engine होते ही बहुत smooth है इसमें आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि 90-95 के बाद भी आपको engine में किसी भी तरह की noise नहीं नजर आती है और नहीं आपको ऐसा महसूस होगा कि ये struggle कर रही है खीच रही है दो बंड दे बैटे है फिर भी आपको मतलब थोड़ी power का lack जिसे कहते है वो नजर आएगा उस तरह की चीजे नहीं दिखने वाली और नहीं आपको महसूस होने वाली 100 या फिर 105 मतलब 100-105 km per hour के बाद थोड़े से vibrations आपको इस candle bar पे और food rest पे महसूस हो सकते है लेकिन वो जायज है क्योंकि इतने speed में हर किसी गाड़ी पर vibrations महसूस होते ही है यामा के engine low maintenance engine भी माने जाते है इस गाड़ी के previous track record अगर चेक करा जाए तो ये maintenance free bike भी कह सकते है यानि कि low maintenance bike आप ये मान सकते हो और इसका engine काफी अच्छा और smooth मक्षन की तरह चलता है 790 mm की इसकी seat height मिलती है यानि की 5.3 या फिर 5.4 height के नीचे की बंदों को थोड़ी सी जमीन पर पर टिकाने के लिए दिक्कते आ सकती है उसके अलावा जो इसके उपर बंद है उनके लिए जो है sitting काफी अच्छी है वही rider के लिए और pillion के लिए काफी बहतरीन seat आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जारी है comfortable sitting position है कुछ हद तक long ride पर rider के लिए इसका जो sitting posture है वो दिक्कते दे सकता है कंदों में थोड़ा सा दर्द मैसुस हो सकता है तो यह हो सकता है वाली बाते है पिर भी जिस तरह से Yama ने इसे assemble करा है वो काफी अच्छी cushioning इसमें है और comfortable riding का एहसास आपको इसके seating position भी दिला देती है front में telescopic और rear में आपको monoshock adjustable suspensions मिल जाता है जो अपना काम बखो भी निबालेते है क्योंकि जब कभी आप इसे off-roading करते हो यानि कि गड़ो वाले रास्तों में लेके जाते हो आपको ज़्यादा दिक्कते नहीं आती है इसकी suspension की वज़े से जो कि अपना काम बखो भी निबाती है और अच्छा sustainability प्रोवाइड करती है अगर आप long ride में निकले हो और वहाँ पे अगर रास्ता कुछ ज़ादा ही खराब है तो एक 80-90 km के बाद थोड़ी सी जो है आपको ठकान महसूस हो सकती है इस गाड़ी में आपको दो disc यानि के ट्विंग disc के साथ single channel ABS की braking system मिल रही है यह कुछ हद तक kombi brake की तरह काम करती है पीछला दबाओ तो अगला भी function में आ जाता है तो 75-80 km के speed पर भी आपको यह अच्छे से sustain कर लेती है panic situation में भी आपको यह breaking काफी अच्छी sustain ability अपने आप में रखते है वह अगर आप इसे रात में चलाते हो यानि कि dark night में अगर चलाना पड़े तो जो इसका headlight है वो इस बार full LED मिल रहा है और अपने आप में काफी अच्छी visual ability रखता है तो dark night में भी आपको यह दिक्कते नहीं देने वाला 13 liter, 13 liter का इसका आपको जो है fuel tank capacity मिलती है लेकिन real mileage की बात करू तो वो अभी तक पता नहीं चला है जल्दी उसका वी वीडियो इस चैनल पर आ जाएगा market review की बात हो रही है तो market review से अगर पता कर लिया जाए तो यहाँ पर 40 से लेके 45 तक का आपका mileage पहले जो BS4 के variant था उसमें मिलता था अब यह FI में आ गई है basic में आ गई है तो हो सकता है यहाँ पर mileage increment देखने को मिले अब अगर दिखता है तो आपको यह 45 से लेके 50 के बीच में शायद देखने को मिल जाए वैसे भी mileage भी आपके उपर depend करता है कि आप किस तरह से गाड़ी चलाते हो किस तरह से उसे रगड़ते हो अब अगर price की बात कर ली जाए तो लगबग 1,10,000 रुपए अलग अलग जगा पे जो है इसके price होती है मैंने 22 price बताई अलग अलग जगा पे अलग अलग price होती है दिल्ली मुंबई चैन्ने कोलकता हर जगा तो आप आपके नजदिकी शोरूम पर जाकर इसे पता कर सकते हो कि यह आड़ी आपके CT में कितने की on-road मिलती है अब अगर बात करे resell value की तो यह कुछ हद तक 50-50 segment में आता है यानि कि कुछ लोगों old जो BS4 के user थे उनका मानना है कि इसकी resell value काफी अच्छी रहती है अब अगर moral की बात कर ली जाए क्या ये गाड़ी आपको 1,10,000,1,15,000 उपए देखकर worth है value for money है या फिर इस price range में कुछ और ऐसे option जो इससे better है तो देखो ऐसा है कि आज की date में इस गाड़ी के competitor की अगर बात करी जाए तो RTR 160 है, Gixxr है, Pulsar है, Pulsar Twin जो UG5 कहते है तो ये तरतर के इसके competitors है जो इसको तगड़ी competition देते है ऐसे में आपके उपर depend करता है कि आपको कौन से brand के साथ जाना है वैसे performance सभी का एक जैसा नहीं है, सभी में कुछ खूबिया है, कुछ कमिया भी है, तो अलग-अलग बंदों की अलग-अलग choice हो सकती है आप मुझे comment में बताना कि आपको Yamaha की गाड़ी अच्छी लगती है, या फिर बजाज पलसर अच्छी लगती है, या फिर जिकसर, या फिर कोई और, या फिर RTR जो भी है तो आप मुझे comment में ज़रूर बताना उसी के साथ ये भी बताना कि अगर आप इस गाड़ी के owner हो, आपने ले रखी है और जितने points मैंने बताए, उन में से कुछ ऐसे points है, जो मुझे से चुट चुके और वो मुझे बताना चाहते हो तो नीचे comment box आपके लिए खूला है, क्योंकि इस वीडियो को देख रहे हर एक viewer आपकी comment भी देखेगा और उसके buying decision के time उसकी help भी हो सकती है वही अगर आप चाते हो कि आपके car और bike से related सभी सवालों के जवाब आपको एक ही channel पर available हो जाए तो ये channel स्रिप आपके लिए है, इसे subscribe करना ना भूले साथ ही नीचे description में मैंने मेरे इंच्टा और Twitter की link दे रखी है वहाँ पर जाकर आप मुझे follow कर सकते हो, सबसे पहले update आपको वही पर मिलती है इसके बाद अगर आप आपकी गाड़ी के लिए recommended oil कौन सा है वो डोन रहे हो तो उसकी भी link आपको description में मिल जाएगी, आपके गाड़ी के नाम के सामने आपको Amazon affiliate की link मिल जाएगी वहाँ से आप buy कर सकते हो, तो फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार